यदि कोई भी सेल में फॉर्म भरे हैं और कुछ मिस्टेक हो चुका है तो क्या करेंगे, चलिए मैं आप लोगों को बताता हूं। और यहां पर आप देख रहे हैं सेल करियर डॉट कॉम, तो आपको सर्च करना है सबसे पहले W W W dot SAIL careers dot com. इसके बाद यहाँ पर आपको आगे जाना है, आगे आप बढ़ते जाएंगे इस तरीके से, इसको ऊपर करते जाइए। लास्ट में यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस का एक ऑप्शन आएगा, उसमें आपको कॉन्टैक्ट करने का प्रयास करना है। आपको ऊपर इस तरीके से करना है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कॉन्टैक्ट अस, यानी कि कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इंटर योर नेम, अपना नाम यहाँ पर डालना है और फिर यहाँ पर ईमेल डालना है। इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर देना है, ठीक है। और आगे है उसको मैं आप लोगों को बता देता हूँ क्योंकि कुछ लोगों का मिस्टेक हुआ है। फिर से यहाँ पर देखिए नाम डालना है, ईमेल डालना है, मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पर कुछ मैसेज लिखना है। देखिए फिर इसको मैं ऊपर बढ़ाता हूँ, देखते हैं पूरा क्या लिखा हुआ है। मतलब कुछ मैसेज आपको लिखना है और इसको सबमिट कर देना है। यहाँ पर देखिए सबमिट कर देना है, ठीक है, सबमिट कर दीजिए। इसके बाद इसके बाद यहाँ पर देखिए एक कॉल करने का भी ऑप्शन आता है। अगर यहाँ पर कॉल होगा तो कॉल करके भी प्रयास करिएगा। यहाँ पर देखिए कॉल नाउ, मतलब कि यहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए टेक्निकल क्वेरीज हेल्पलाइन, और ये स्टार्ट कब होगा, साढ़े नौ से साढ़े छः बजे रात्रि तक मतलब चालू रहेगा। तो आपको सुबह साढ़े नौ से और शाम में साढ़े छः बजे के अंदर ही ट्राई करना है बात करने के लिए। और यहाँ पर कॉल नाउ में ट्राई करिएगा और ऊपर भी पूरा भर लीजिएगा, ठीक है। तो आपको हो सके कोई सहायता मिल जाए। और मैं इसमें कभी भी कांटेक्ट नहीं किया हूँ, न बात किया हूँ, लेकिन फिर भी मैं आ, कुछ लोगों को आप प्रॉब्लम था इसीलिए मैं बता रहा हूँ। अच्छा, अब यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग में जैसे आप जाएंगे कैसे, अगर कुछ लोगों का दिक्कत होगा तो आपको क्या करना है, मैं थोड़ा सा यहाँ पर बैक करता हूँ। देखिए मैंने बैक कर दिया। बैक करने के बाद यहाँ पर देखिए मैंने सेल सर्च किया था, तो आपको क्या करना है ना, सिर्फ और सिर्फ सेल लिखना है, steel authority of India limited SAIL. इसको सर्च करिए। सर्च करने के बाद देखिए क्या आता है, सर्च हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इसको ऊपर ले जाना है। तो यहाँ पर देखिए सेल का जो मेन साइट है वो क्या है, W W dot SAIL SAIL dot co dot in. इसके बाद जो रिक्रूटमेंट वाला है, कैरियर वाला है, यहाँ पर ऑलरेडी आ जाएगा। नीचे में यहाँ पर देखिए जो रिक्रूटमेंट सेक्शन होता है, यहाँ पर देखिए सेल कैरियर, तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है Sale career dot com, sale careers dot com. तो आप इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, सर्च कर सकते हैं W W W dot sale careers dot com, ठीक है। और नहीं तो ओनली सेल सर्च करके आप यहाँ पर आ सकते हैं। अब यहाँ पर मैं एक बार टच करके दिखाता हूँ, इसमें आप टच करेंगे तो ओपन हो जाएगा। देखिए ओपन हो गया ना, यही चीज़ मैंने आप लोगों को बताया था, आपको ऊपर करते जाना है और लास्ट में नीचे में होगा यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस, तो इसमें आपको कॉन्टैक्ट करने का प्रयास करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं पहले बता चुका हूँ, कॉन्टैक्ट करने का प्रयास करिए, और या फिर कहीं से भी आपको कॉन्टैक्ट नंबर अगर मिला हो तो उसमें कॉन्टैक्ट करके आप अपना प्रॉब्लम को सुलझा सकते हैं। जैसे कुछ लोगों ने फॉर्म भरा है भिलाई का तो कुछ गड़बड़ी हो रहा है और आज तो लास्ट डेट है, ठीक है। अगर किसी तरीके से अगर हेल्प हो जाता है, ठीक हो जाता है तो आ, कोशिश करते रहिए।